आपने आज मुझे माननीय महामहीम राजपाल जी के अभीबाशवर पर बोलने का मौका दिया इस अभीबाशवर को मैंने बहुती गहनता से पढ़ा समझा और जिस पकार से NCRB के डेटा को तोड़ मरूर का पेश किया गया है उसके बाद ये सोचने में मुझे कतई भी टाइम नहीं लगा की हाला की सरकार मानव जाती की है लेकिन ये सरकार शुतरमुर्ग की तर willingly परताब कीं कर रही है और शुतरमुर्ग की खासियत ये है की वो अपनी गर्दन मिट्टी में डाल कर के समझ लेती है कि सब कुछ ठीक ठाक है और मैं मुझे कोई देख नहीं रहा है लेकिन जो जन्ता जिसने सरकार बनाई है वो आपको देख रही है और जिस तथा कथित अपराग मुग प्रदेश की जैगाथा आप कर रहे हैं ये तथा कदित अप्राग मुख्द प्रदेश वो अप्रदेश है जहां पर पुलिस अभीरक्षा में भी माननिये जन प्रतिनियों की दिन दहारे गोली मार कर हत्याती जाती है। यह वही तथा कतित अपराग मुग्ध प्रदेश जहां पर पुलिस ठाने अभेद वसूली का अढ़ा बन गए जहां पर आज हेडलाइन्स बनती है कि पुलिस ठानों में भी रेप पीडिता का रेप हो जाता है तो मुझे ये कहने में कताई भी गुरेज नहीं है कि आज बरतमान में इस प्रदेश की जो परिस्थितियां हैं बहाँ पर ये प्रदेश निवेश के लिए ड्रीम डेस्टिनेशन बने या ना बने लेकिन क्राइम का हॉंटिंग डेस्टिनेशन ज़रूर बन गया है अभी कुछ दे पहले सदन में ये बात आई कि प्रोमोशन में जब रिजर्वेशन बिल आया था तो आप लोगों ने वेल में आ करके उस बिल की प्रतियां फाड़ने का काम किया था एक जाती विशेश की भरती की थी और आप समस्त लोग गूगे बने बैठे रहे थे आपने कहा कि हम इसी लिए इस तरह आ गए तो कम से कम हमी से सीख लिया होता आज 39,000 सिक्षक भरती घोटाले में भी यहां च्छातर 500 दिनों से लख लोग थी भरती पर आप से अपना अपॉइन्मेंट बेटर मांग रहे हैं आप वो गलती क्यों दोरा रहे हैं आपके लोग क्यों गूगे बने बैठे हैं क्यों आप क्या आपकी भी मन्जा है कि अब आप सकता के इस तरह बाला बैठा चाते हैं यह अभी भाषट जब मैंने पढ़ा तो बहुत अच्छा लगा यह पढ़कर कि वर्तमान सरकार किसान की सक्ची हितैशी हर किसान के उत्थान की बात करते हैं और उनको किसान सम्मान निधी की बात करके अपनी पीट ठप ठपाने का काम करते लेकिन एक बात समझने में बहुत ही जादा दिक्कत हुई कि जब चुनावी वर्ष है तो किसान सम्मान निधी लगबख साड़े आठ करोड किसानों को मिलती है और जैसे ही चुनावी वर्ष बीत जाता है छे करोड किसानों की पीट पे सम्मान पे लात मार करके सिर्फ ठाई करोर किसानों को सम्मान लिदी से नवाधा जाता है किस किसान के सम्मान और किसान हितैशी होने की बात आफ करते बहुत अधिक दूर मत जाईये सिर्फ बनारस जन्पत को देख लीजए जहां से आपका राजपार्ट चलता है बनारस की धर्ती प्याज किसान प्रांस्पोर्ट नगर योजना के लिए उसके अंदर जो उनकी भूमी का अधिगरण किया जा रहा है और जिस प्रकार से पुलिस प्रशाशन और पूरा अधिम्स्ट्रेशन उनको अपने जूतों के तलबे के नीचे रौधने का काम कर रहा है दस साल से वहाँ किसान लाठी की मार जेल लाए है अधिक ऐसे क्राइम्स में उनको दबोचा जा रहा है कि वो इस देश के अन्यदाता होते हुए अपराधी की लिस्ट में आ गए है किस बात में आप किसान के हितैशी होने की बात करते हैं इस बनारस में वैदिक सिटी के नाम पर आप वहाँ पर किसानों की जमीन को हतियाने का काम कर रहे हैं और भूमी अधिकरहंट 2013 के बिल के व्लागू होने के वाबजूद उनको आज की वर्तमान परिस्थितों में वो मुआफजा नहीं मिल रहा है जिसके अधिकारी वो है आज वही बनारस में काशी गेक के नाम पर लाठी डंडे की मार झेल रहा है ये किसान उसकी बूमी जबरहंट गंडो के पर्दे के नीचे आज छीनी जा रही है और उसको आज यहाँ पर मुआफजा नहीं दिर जा रहा है ये चंद उधारन हैं आपके सच्चे किसान गितैशी होने के मानवर मैंने सदन में पहले भी कहा और आज भी कहती हूँ कि आस्था दिविता का प्रतीग है और भगवान राम में किसकी आस्था नहीं है भगवान राम में हमारी आस्था किसी प्रमार को नहीं चाहती और ना किसी प्रमार की मांग करती है भारतिय समाज ने जिस भगवान राम को पूजा है वो बनवासी राम है वो केवट मला का राम, निशाद का राम है वो सबरी का राम है, वो राम है जो जंगल में कंदमूल खा कर रहा है जो गरीबों का राम है जिसको आज आप नव्य भव बनाने चले हैं उसकी दिवता आलोकिक है और युगो युगों से है अगर आप मानते हैं कि पूरे विष्णे इस आलोकिक अवसर का साक्षातकार आज किया है तो इसी विष्णे मनीपुर में हुई विबद घटना करम का साक्षातकार भी किया है अगर आज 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 इस आलोकिक अवसर के लिए अफनी फी ठथब पा रहे हैं तो कम से कम मनी पुर में होई घटना करंपे एक शब्द बोल दिया होता तो हम भी आपकी फी ठथब आने का काम कर देते मरयादा पुर्शोकम्स्री राम हमारे चित्त में भी है चरित्र में भी है चिंतन में भी है लेकिन आवश्चक ये है कि भगवान राम के चरण जितने पूजनी हैं उनके आचरण भी उतने ही पूजनी हैं राम की नीती और नियदिया सर्व समाज के उन्डेन के लिए हैं परंतु अफसोस मानेवर अफसोस है इस बात का कि आपका पूरा प्रयास है इस बात पर कि आप भगवान राम को उनके अपने राजनेतिक तल पर लेकर आएं एक सुझाव के साथ कि जिस भगवान राम के चरण आप बहुत जोरों से पकड़े हैं अगर उनके आचरण को भी उतनी ही जोरों से पकड़ लेंगे तो जिस राम चेतना जिस राम तक को आगे लाकर आप इस देश में इस प्रदेश में गरीब युवा अनदाता नारी को सम्मान देने का और उत्थान देने का दंब भर रहे हैं अगर जाती वार जनगर्ना करा देंगे तो इस देश की हर जाती हो उनके जनका उनकी संख्या के नुपात में सिक्षा में सदन में नौबई में दवाई में कमाई में पढ़ाई में इस देश के खजाने में खेत खलियानों में उनकी भागेदारी सुनिश्चित कर लेकिन कहने में कतई भी कतई भी देश नहीं है कि जो आपका चाल है जो आपका चरिक्र है और जो आपका चेहरा है आपका उससे ये सत होता दिखता तो कदापी नहीं है बहुत बहुत आभार मानेवर धन्यवर